इस बार खुद प्रदेश सरकार के मुखिया सवाल कर रहे सियम शिवराज ने गुरुवार को पूर्व सरकार से चौथा सवाल पूछा सवाल था आखिर क्या हुआ किसान कर्ज माफी का जिसके बाद राजनीति गलियारों में हल चल मच गई लेकिन क्या सवालों के तीर से चुनावी वेतरनी पार होगी तमाम मुद्दों पर हम करेंगे चौचा पर उससे पहले देखते हैं रिपोर्ट फिर सियासी मुद्दा बना किसान कर्ज माफी शिवराज के सवालों के तीर तागे चार सवाल क्या बयानों से लगेगी चुनावी वेतरनी पार मध्य प्रिदेश में किसानों की कर्ज माफी के मुद्दे पर कॉंग्रेस और बीजेपी आमने सामने हैं बुखिमंतरी शिवराज सिंग चौहान लगातार सवालों की तीर चोड़ रहे हैं बिद्भार कॉनों ने कॉंग्रेस की पूर्व सरकार पहल गुश्टना पत्र के बचन को भंग करने की बात कही थी और कुरुबार को सिंग में चौंथा सवाल दागा और आरोफ लगाया कॉंग्रेस ने अपना वादा नहीं निभाया सिंग शिवराज ने कमलनाथ से पूछा कॉंग्रेस ने अपने वचन पत्र में दो लाक रुपे तक के किसानों के कर्ज माफी का वादा किया था दो लाक से ज्यादा कर्ज जिन किसानों पर था उनका कर्ज माफ क्यों नहीं हुआ कालाती तरिन माफी पूर्णी की गई किसान जानना चाहता है कमलनात जवाब दो अगल बगल के नहीं बलकि पूर वसियंग आप खुद जवाब दो जवाब देना पड़ेगा आठ लाग किसान पूछ रहें दो लाग से ज़ादा था तो हमने कोई पाप किया था क्या काला तीत अगर रिन हो गया था तो हम कोई पापी थे क्या तुमने कहा था ये वच्चन क्यों नहीं निभाया हाला कि मुद्दा घर्माया तो कॉंग्रेस भी कहां पीछे रहने वाली थी कॉंग्रेस ने तुरंट पलटवार करते हुए खुद बीजेपी पर हमला बोला कॉंग्रेस का क्या कुछ कहना था आप भी सुनिये अगर यो तुलसी राम सिलावट चुनाब पिछली सरकार में भी थो और इनी सरकार में भी है अगर यो दो लाग रुपया तक को करजो में आप निकराओगो चुनाब पेना तेका गाम में घुसोन दाना कही अगर दो लाग रुपया तक को करजो पिछली सरकार में भी सुनाब पेना तो इका अपन धाम में घुस्ने जागा कही ये वह ज़िए सब दूर तुलसी राम सिलावट तक कोचा देना है जीतू पटवाई की बात थी एन कांग्रेस की भी निवी बीजेपी की भी निए उपचुनाओं करीब जो हैं लेकिन क्या मद्दाता इन बयानों की पीर को आधार मान कर पार्टियों की बैतर नी पार लगा पाएगा बेस्क रिपोट्च बी एन एन तो सवालों का सिलसला काफे पुराना है लेकिन अब सरकार भी चार सवाल कर चुकी है और सवाल वही किसान कर्समाफी जिसको लेकर कांग्रेस सत्ता पर काबिस हुई थी और किसान कर्समाफी मुद्ध formula भी चायद चौबएस उप्सर चुनाओ जो होने है उसमें भी यही मुद्धा जादा रहेगा क्या है सवाल और क्या कॉंग्रेस की तरफ से इसको जवाब है इस पर चर्चा करेंगे चर्चा में हमारे साथ मेमाल शामिल हमसे परिचा कराओंगी हमारे साथ है बीजेपी से ब्रिज गोपाल लोया जी बहुत स्वागत है लोया जी आपका कॉंग्रेस से अमित तावरे जी है बहुत स्वागत है अमित जी आपका और वरिश पत्रकार है संजीव श्रिवास्तों जी बहुत स्वागत है संजीव जी आपका शुरवास संजीव जी आप से करेंगे सवालों के तीर जो है वो आज कोई नए नहीं है पहले भी जब विदासबा चुला होने थे 2018 में उस समय भी कॉंग्रेस सवाल करती रही लेकिन अब चुकि सरकार है बीजेपी के और सरकार मुकमंती शिवराज सिंग चौहान खुद कॉ विपक्ष से सवाल कर रहे हैं कि वो वादे आपके क्या हुए जिसको लेकर आप सत्ता पर आए और पंद्रा महीने आपने राज किये पर किसानों के कर्ज माफ दो लाग क्या कुछ भी किसान का कर्ज माफ नहीं हुआ अब जवाब दे उस पर आपको क्या लगता है जो माफ नहीं हुआ या जिस तरह के सवाल मुकमंति शिवरा सिंग चोहान कर रहे हैं वो उसका जवाब कांग्रेस को देना चाहिए अब जवाब से लाजमी है उप चुनाओ निकट है तो यह उठना कही कोई नई यह गलत बाद नहीं है मत्रप्रदेश में 75,000,000 के लगभा किसान है मत्रप्रदेश कृष्षी आधारिक राज है तो बहुत बहुत बड़ा वोट बैंक है तो कहीं ने कहीं जब भी चुनाओ होते हैं तो किसान बहुत प्रमुक एजंडे तो होता और अब जब को नहाच 24 सीटे हैं उप्चनाओ के लिए और बड़ा क्रूशियल उप्चनाओ का दोर आने वाला है क्योंकि कॉंकि कॉंग्रेस आती कि अधिक सथीट ले जीत ले तो उसकी सक्ता में आ चुकी सक्ता में आ चुकी है तो कैसे से बनी रहें कितना है अपने आपको मजबूत करने कि हम ने आपक्त में जाएं तो 2018 के शमाओ में कॉंग्रिस में बहुत सावे वायदे किये थे उसने किसानों पो लेकर वाज़े से और बीजेपी की तरफ वाज़े से अज़द सक्ता कि को मिले तो कहीं ने कहीं कोशिश की किसानों के कर्जे माप करने का प्यास हुआ ब अब यदि शिवरा सिंग चौहां घेरा मंदी कर रहे हैं तो बिकुल ठीक है। बहुत बड़ी संक्या ऐसी भी रही है कि किसानों के करजे माफ नहीं भी हो पाएते हैं। और फिर दो लाग से उपर वाली जो उनने पाद रखाई है। तो इस तरी के तीज चलना नाजमी है। चलेंगे आगे और तेज होगी ये लड़ाई। और कहीं ने कहीं ये पूरा सा पूरा उप्चुना और किसानों पर बहुत ज़्यादा केंड़ाने वाला है। ना केमल वीजेपी अपने सवालों की बोचारों को तेज तरी की कॉंग्रेस को जवाब देना होगा। किसानों के कर्ज माफ किया है तो पिर जवाब दीजिए। अगर सबाल आपको लगता है कि सही नहीं है तो पिर उसका जवाब कहीं से कोई आया नहीं है। जो जिनको पिर जिन्ता पार्टी को कमल नाथ को भी आ हो चुका है। उनको राज के सब्सक्राइब भी आधरनी कमल नाथ की दिखते हैं। अब आपने मंदी मंदल विस्तार किया तो आप इमागों का बटवारा नहीं करता रहे हो। एक सब्सक्राइब भी आपने मंदल विस्तार के दिखते हैं। फिलाल अमीजी प्रदेश के मुखिया है शिवराज सिंग चाहान और सवाल जब पूछ रहे हैं अगर आपने किसानों के कर्ज माफ किये हैं तो एक बार फिर जवाब दीजे पहले भी आप बताते रहें कितने कर्ज माफ की आपके पूरी देखिए हमने अधिकतर किसानों क रही का कर्जा माफ किया है और सरकार जो होती है सरकार पास साल की होती है सरकार साल की नहीं होती है सब्सक्राइब करें चलिए लोया जी से पूछ लेते हैं लोया जी तावरे जी का कहना है कि आखें अब लोया जी को बिद्यान होगा पूरी सूची लेकर पहुंचे थे अब लोया जी का कहना है कि कमलनाथ फोबिया वीजपी को हो गया है जिसको देखो जहां देखो कमलनाथ कमलनाथ आखिर कमलनाथ की इतनी इतना जाप और सवाल जब पूछे जा रहे हैं तो यह कहना है तावरे जी का कि पूरी लिस्ट हम पहले भी दिखा चुके हैं और अब जवाब देने की ज़रूवत हमें सिर्फ जन्ता को है आपको अलग है हम इजी जो बात कर रहे हैं वो दरसल एक जयर जिम्मेदार विपक्ष्ट की बात कर रहे हैं कि मत्यप्रदेश की जन्ता को जब आप देंगे तो क्या हम मत्यप्रदेश की जन्ता नहीं है मत्यप्रदेश की जन्ता है मत्यप्रदेश का किसान है दूसरी बात में आप से नौसो पेहतर जुट बोनकर आप सरकार में आए थे और आप एक काम भी नहीं कर सके लिए किसान करजे माफ होना तो मुम्किन नहीं था आप इस बात को मैं अगर मुम्किन हमारा वही कहना है कि जो चीज मुम्किन नहीं नहीं तो मुम्किन नहीं था करता है कि आप जियं किए क्या पर्यूट, तो मध्यकिन आप सब्सक्राइब होने कि लिए जूट मुम्किन को ब्रह अने प्रतिमा हैं कि यूब च। मुख्यमंत्री जी ने चारो सवाल की हैं तीसरा सवाल उनका यह था कि आप तन्यादान लोगना कि प्रुटी बेटी का पैसा था वो खा गए आप नहीं दे पाई आपने मद्य प्रुदेश के लोगों पो मद्य प्रुदेश के गाउगरीबर किसान को पैसा मिलना था वो आपने नहीं दिया जितनी राशिक केवल 6,000 करोड रुपए आपने 15 महिनों में दिया है उससे ज्यादा पैसा तो हमने किसानों को एक एक फसल के नश्ट होने पर दिया है इससे ज्यादा पैसा दिया और अभी कह र कर रहा हूं जिल लोगों ने रिनमाफी की घोषना की ती हुए रिनमाफ नहीं कर सके और किसान साथ पिस्दी की जगह 14 पिस्दी में सब्सक्राइब में समझे मध्य प्रदेश के किसान के मध्य प्रदेश के जाओं के इनके साथ को यह रहा हम उत्पादन में पढ़िया को पीछे चोड़ दिया और एक करोर 19 लाग कन का उपारजिन मध्य प्रदेश की सरकार्ने कराय बहार गए इनने जूट बोला जंता से सरकारने आने के पाँ जूट बोला और आज मुख्यमंत्री जी ने एक और बात कही है जिस पर 2.00.000 से अधिक का कर्जी था उसको आपने 2.00.000 क कर्ज बाति में शामिल को नहीं किया यह मानने मुख्यमंत्री जी ने प्रश्नों ठाया है और इस प्रश्न का जवाब देने की बजा है Congress कभी राइट जाती है कभी लेट जाती है अरे सीधे सीधे जवाब दीजिए कि आपने किन का माफ किया है तावरे जी जवाब दीजिए सीधा सीधा लेट और राइट जाने की जरूरत नहीं आपको जवाब देना होगा कि जो बातें दूसरा सवाल जो है मकमंति शिवरा सिंग चौहान का उस पे आप क्या कुछ कहें देखिए लेट और राइट जाने की बात नहीं है Congress Party हमेशा सीधे सीधे जाती है और लिंक रोट की सीधे सीधे रोट पर जो माननी शिवरा सिंग जी का जो बंगला है उसमें हमारे पूर मंति माननी पीजी शर्मा जी के नेतत्व में माननी कृष्ण मंति जी के नेतत्व में हमारे Congress के कार्य करता गए थे और मुझे याद है कि मद्विदेश के सभी प्रमुक समाचार चैनलों ने उसको फिरसारित किया था अब मुझे बात बताएं जब वो लिस्ट देने गए थे तो माननी उस समय के जो पूर मुख्यमंत्री वर्तवान मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चवान जी को जो लिस्ट सौथी थी आगे रोनों ने उस चीज़ का विरोफ्यों नहीं किया और मैं तो अभी कोर्ट कर रहा हूं कि यदि मैं गलत बात बोल रहा हूं यदि वो लिस्ट गलत थी तो उनको माननी का दावा करना चाहिए उस समय तो हमारे मंत्री गए थे ना कितनी बार किसको लिस्ट देना यह बारती इंता पार्टी बता दे बाया आपके पास है सवाल मुख्यमंति शिवरा सिंग चोहान कर रहे हैं जवाब एक बार फिर आपको देना पड़ेगा आप पहले सुची दिखा चुके सुची सही थी गलत थी एक बार फिर वो निदाजित करेंगे हमारा मानिपूर मंद्री जी के नेततों में शिवरा सिंग चोहान जी को लिस्ट सोपी गई थी या नहीं ठीक है मैं पूछ लेती हूं पर उससे पहले मैं संजीव जी के पास आऊंगी संजीव जी आती हूं आपके पास बिलकुल जवाब लूगी आपको सवाल जो तावरे जी का था उसी पर जवाब लूगी संजीव जिस तरह हम सुन रहे हैं दोनों ही पार्टिया इस बात को कह रही है कि किसान कर्ज माफी का वादा आपने दस दिन में किया बीजेपी इस बात को कह रही है आपने दस दिन में वादा तो किया लेकिन जब सत्ता पर आए आप सोला महीने तक आपने राजबो किया लेकिन आपने किसानों के रिड़ माफ ने किया किसान कांग्रेस इस बात पर अड किसान कर्ज माफी की बात चुकि अब कांग्रेस के साथ खत्म हो गई अब बीजेपी की सरकार है और सवाल कांग्रेस भी इस बात को कर रही है कि क्या दो लाक तक के कर्ज या उससे ज्यादा के जो कर्ज किसानों के अभी बचे है उसको बीजेपी माफ करेगी करता है कि क्या कदम होगा इस दिशान में लेकिन यह राजिश्टी का विश्य तो है ही है वाइदा जो किया था कॉंग्रिस की और से हुआ था कॉंग्रिस में किफले वादा किया था कि हम सथका में आगे हैं तो दोलात रुपे तक के कर्ज माफ करेंगे कर्ज माफी की बाद रहा हुआ दिनिया मत्पडेश को कई अलग अलग जबहों पर जो समाएं थी चनारी उसमें की थी और कमलनाथ में जब मुक्मंदी पर समाणा था सबसे पहला निर्ड़ने की जोड़ा हुआ लिया था कि कर्ज माफी को लेकर और कर्ज माफी का सुचिका जो कॉंग्रेस की और से जब कहा जा रहा है यह वो तर्ग देना है बितल सही है कि सरकार 5 साल के लिए आई थी पार्ट में तो चीजें होनी थी बहुत बड़ी संख्या है मत्पड़िश्पे किसानों की तो जो शुरुआत वो कर सकते हो ने शुरुआत की बाद में जो जो कर्ज माफी का जो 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 कर्ज की वालियूम था वो हो सकता है लेकिन अब जब यह परकार जा चुकी है विकमलनाथी और बीजेपी सफ्ता में आ चुकी है तो किसान तो जो पहले खाड़ाता वहीं आज भी खड़ा हुआ है का कर्टिक आफजाएं लगादार मत्यत दे इस नहीं है तो उसकी जो कठनाई है और कर्ज माफी का जो वालता उसको लेकर जो इसमें अमने शुकाने करम कर दिया था या नहीं शुका पाइए था उसके सामें तो बढ़ा और पीर संक्ट खड़ा हुआ है कि यह क्या करें क्या ना करें दिल्फुत लोग जी संजीव ज सी आई जिससे कही न कहीं दो-चार होना पड़ा सरकार को और यही बात तावरे जी कह रहे है कि लिस्ट वो पहले भी दिखा चुकिए उस समय इस चीजों को नहीं उठाया गया सवाल नहीं खड़े किया गया और बात मान ली गए थी कि हाँ यह एक लिस्ट है और इन किसानों जो कटगरे में कॉंग्रेस को बीजिपी खड़ी कर रही है उस उसमें आपने दोनों ही जो हमारे में मान उने कहा कि कर्ज कहीं न कहीं माफ हुआ है कि पहली बात तो यह कि यदि आप कर दी है तो जीतों पटवारी जी जिनका आप बयान अभी तीवी पर दिखा रहे थे वह कौन से कर्जमाफी की बात कर रहे थे यदि आप कर चुके हैं तो एक बात दूसरी बात आप अगर पांच वर्ष में भी करना था तो प्रती वर्ष 12 को आप को आश्चर निकानि के सभाव देर है किसे कि kidding कितने चार टो बताओ इसमें जो आपने माफ किये हैं वह Sydney किसान को कर्जी माफी का काम आपने किया है और आपको याद होगा कि जिन्हों ने जा जा दोजार उनिस में आया तो आपने अचानक से मार्च में हर किसान को मैसेज भेगा कि अभी चुनाओं के कारण आचार सहिता लगने के कारण आप तर्जमा भी रुप गई है इसके तुरंत बात चाली होगी जो नहीं कर पाया आप बार बार जूट क्यों बोलते हो और आप 2020 मे करें किसानों के तर्जे मांप करने आपने क्यों नहीं किये और आप Georgetown क्षित्प्रदेश मांण ACL करेंगे कि हमारी तो सरगारी गाउगरी मजदूर किसान की है उनके हित के लिए उनके संबान के लिए उनके बात और आपको बता हूँ एक वर्ष में हमने मत्यप्रदेश के किसानों को 37701 करोर रुपया नगत उनके खातों में पहुंचाने का काम किया था यह लोग बाते कर रहे थे कि इनके पास तो हिसाब भी नहीं हैं कि साजार परशेजार करोर दीए थिक रागार बहुत किसानों के करद अगर आपने माफ कि फिर यह बात क्योंकि आप आप सत्त अपर हैं आप माफ कीजिए जाना चाहते कि दो क्यों कर रहा है अगर माफ किया है तो हां किया है नहीं किया है तो क्या यह नहीं किया है पहले तो उनको ये बताना चाहिए कि 10 मिट पहले वो एक बात कह रहे थे कि हमने एक भी किसान का करजा माफ नहीं किया है मैंने जब ये जवाब दिया कि हम तो पूरी सूची लेका शिवराज जी के पास गए थे तब शिवराज जी ने क्यों मना नहीं किया और रही बात ये बड़े हास्यासता प्रशन है पास साल के लिए सरकार होती है तेर साल हमारी सरकार जो है वो 14-15 महीने रही है जितना हो सकता था हमने किया है अब हमारी सरकार तो है नहीं अब जिनकी सरकार है उनी से तो कहेंगे न जो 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 आमने वादे किये था हम उनको ने बाते हैं, पता नहीं था कि पर लादा तो आपने बाजी नता पाजी तो सबाल किरा देगी देर 14-15 रही नेव में जितने किसानों को करना माफ हो सकता था माननी कमलाज जी ने किया है और एक बात और आपके चैनल के मात्यम से बताना चाहूंगा समय की सबस्टां के बात श्रकार अची दोनों मिलकर वापर कॉंग्रेस की सरकार बनाने जा रही है इसलिए आप देखिए इनको लगातार कमलना कोभिया हो गया है तो बीजेपी इस बात पर अब सवाल खड़े कर रही है कि किसानों के कर्ज माफ करके वादे जो वादे किये थे कॉंग्रेस में सत्ता पर काबिस हुई थी वो वादे उन्होंने पूरे नहीं किये जो वादे न उन्होंने किये तो उसमें से कोई भी वादा पूरा नहीं किया जवाब अभी कॉंग्रेस की तरफ से फिलाल नहीं है जब सत्ता में कॉंग्रेस थी तब जवाब देती रही सूची दिखाती रही पर अब चुकी विपक्ष में है जवाब फिलाल अभी कुछ भी नहीं आया जो काम उन्होंने पंद्रा महीने में किया वो पंद्रा पास साल की जब सरकार उनकी रहती है तो वो कुछ और ही करके दिखाते हैं फलाल अपनी इस चर्चा को यही पर दूंगी विराम देश और दुनिया की ताजा खबरें आप देखते रहें अच्छा आफ लुट वो की तेखते हैं